Welcome to CARB ACADEMY. In this video class ninth mathematics chapter one number system को हम लोग स्टार्ट करेंगे और साथ में इस क्लास में एक्सरसाइज 1.1 का जो एग्जाम्पल है उन सारे क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ देखिए Number System जो हमारा Chapter 1 है बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। इन चैप्टर को आप लोग को अच्छे से पढ़ना होगा क्योंकि आगे आने वाले चैप्टर में इनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये समझेंगे कि जब हम चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं तो उन चैप्टर के बारे में हम लोग को समझना होगा। देखिए Chapter 1 में है Number System. तो मान लो कि आप पढ़ रहे हो Number System और कोई आपसे पूछ दे कि Number System होता क्या है, तो आप क्या बताओगे? यदि आप Number System के बारे में कुछ जानेंगे समझेंगे तभी तो इंटरेस्ट बढ़ेगा आप लोग को एक्सरसाइज के अंदर भी। इसलिए जो भी चैप्टर स्टार्ट करेंगे हम लोग सबसे पहले उनके बारे में थ्योरी कंसेप्ट के साथ में उनका डेफिनेशन भी सीखेंगे, तभी हम लोग के अच्छे से नॉलेज हो पाएगा और अच्छे अच्छे क्वेश्चन को चुटकी में बना देंगे। ठीक है, तो आइए सबसे पहले हम हेडिंग डलाएंगे, हेडिंग डलवाएंगे Number System. ओके, अपने अपने कॉपी पेज जो भी आप लिए हैं, ठीक है, हेडिंग डालिए Number System. मेरे साथ साथ ही आप लोग को भी चलना है, ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करना है, कम टाइम में ज़्यादा बातें सीखनी है। ओके, Number System हेडिंग डालिए Number System. देखिए Number System का डेफिनेशन होता है a number, a number system is defined as system of writing to expresses number. मैं इसको लिख देता हूँ, आप लोग भी साथ साथ में लिख लीजिए, ठीक है, इनको समझना नहीं है, बस एक बार पढ़ लो, समझ में आ जाएगा। Number System का डेफिनेशन होता है Number System, लिखिए साथ में आप लोग भी, a number system is defined, a number system is defined as a, as a system of, system of writing to, writing to expresses number, expresses number. Okay, number system का डेफिनेशन होता है a number system is defined as a system of writing to expresses number. Okay, मतलब जो नंबर को हम लोग राइट करते हैं उसको एक्सप्रेस करेंगे उसी को Number System बोलेंगे। लेकिन Number System से हमारा एक और बात यहाँ से निकल करके आती है, ठीक है Number System पर रहे, लेकिन हमारा नंबर क्या है, नंबर किन को बोलते हैं भाई, ये भी समझना होगा, ठीक है। तो हम हेडिंग डालिए एक और, यहाँ पर मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक निकल करके आया नंबर। जब आप किसी से कहोगे या कोई आपसे पूछ ले कि Number System क्या होता है, तो आप बता तो दोगे कि number system is defined as a number system is defined as a system of writing to expresses number. Last में जैसे नंबर निकल करके आएगा, आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि आखिर नंबर क्या होता है, आप नंबर बताओ। तो आप पढ़े लिखे रहोगे, अच्छे से समझोगे, कंसेप्ट को समझोगे, डीप, डीपली में मतलब ज्ञान लोगे, तो क्या होगा, आपका बहुत ही ज़्यादा वैल्यू बढ़ेगा, ठीक है। तो वहाँ पर आपको बताना होगा ए नंबर इज, यदि इसको बता दोगे तो फिर आपका बहुत ही मतलब इतना, इतना तारीफ होगा कि क्या ही बताएँ, क्योंकि आपके पास नॉलेज है तो तारीफ तो बनता है, ठीक है। नंबर का डेफिनेशन होता है a number is, a number is a mathematical, mathematical concept used to, used to count, measure and label, and label this number form the basis of mathematics। ठीक है, कोई भी आपसे नंबर का डेफिनेशन पूछे तो नंबर का डेफिनेशन होगा a number is mathematical concept use to count, measure and label, thus number form the basis of mathematics. Okay, अब देखो नंबर हमारा कंप्लीट हो गया। कोई भी पूछे Number System क्या होता है तो Number System का डेफिनेशन बताना होगा। A number system is defined as system of writing to expresses number. And वहाँ पर नंबर, जैसे मान लो कि लास्ट टाइम में नंबर आ रहा है तो आपसे वो पूछ सकता है कि नंबर का डेफिनेशन बताओ, तो क्या बताओगे, a number is mathematical concept use to count, measure and label. इतना ही बता दोगे तो आपको समझ जाएगा कि हाँ ये बच्चा पढ़ने लिखने वाला है, ठीक है। क्योंकि जो भी देखो चैप्टर स्टार्ट करेंगे उसके बारे में जानना जरूरी है, तब भी पढ़ने में मज़ा आएगा। ओके, अब देखिए हम लोग को Number System में जो हमारा Chapter 1 में नाइन्थ क्लास में ये जो हमारा दिया है, इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ना यहाँ पर इंटीजर का। इंटीजर आप समझ जाओगे तो आप पूरा चैप्टर बना दोगे। कैसे, तो आइए हम टॉपिक का नाम डालते हैं इंटीजर। हेडिंग में आप लोग भी डालिए इंटीजर।
इंटीजर। देखो इंटीजर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट। सबसे पहले हम एक नंबर लाइन बनाते हैं और इसी नंबर लाइन पर पूरे इंटीजर को समझा देंगे। ये देखो मैंने नंबर लाइन, ध्यान से थोड़ा देखना, ठीक है। मैंने क्या बनाया, एक नंबर लाइन। नंबर लाइन में यहाँ पर जीरो होता है, इधर जाएंगे तो इन्फिनाइट प्लस में होता है, इधर आएंगे तो माइनस इन्फिनाइट होता है। जीरो से इधर बढ़ेंगे तो वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ऐसे ही चलते जाएगा। और इधर आएंगे तो minus one, minus two, minus three, minus four और माइनस फाइव, ऐसे ही डॉट डॉट चलते जाएगा। ओके, यहाँ पर समझो ध्यान से। सबसे पहले देखो आपको यहाँ से इंटीजर, मैंने क्या बोला था, इंटीजर। इंटीजर क्या होता है, तो देखो इंटीजर में, इंटीजर में नेगेटिव नंबर भी मिलेगा। कौन नंबर भाई, नेगेटिव। नेगेटिव नंबर क्या होता है, जिसमें माइनस लगा हो, नेगेटिव नंबर भी रहेगा, ठीक है। साथ में एक पॉजिटिव नंबर भी रहेगा। कौन सा number, positive number, positive number. Negative number तो मिल गया, पॉजिटिव नंबर मिल गया, और यहाँ पर क्या है, जीरो। क्या है, जीरो। ये देखो जीरो, ये देखो negative number positive number with zero के साथ में जो नंबर बनता है ना, वो क्या बनता है, वो हमारा ये पूरा क्या बन गया, इंटीजर। क्या बन गया, इंटीजर। समझ में आया इंटीजर। इंटीजर क्या होगा, negative number positive number with zero is called integer. तो इंटीजर का डेफिनेशन से मतलब नहीं है, हमको समझना है कि आखिर इंटीजर है क्या। तो इंटीजर जो है positive number negative number with zero के साथ में मिलकर जो नंबर बनता है, यहाँ पर आप देख रहे हो, उसी को हम लोग इंटीजर बोलते हैं, ठीक है। अब देखो इंटीजर से ही हमारा यहाँ पर नाइन्थ क्लास में चार नंबर पढ़ना है। वो चार नंबर कौन कौन है, number one natural number, natural number. अब नेचुरल नंबर क्या होता है, देखो ने-, नेचुरल नंबर का डेफिनेशन होता है कि all counting number is called natural number. All counting, counting मतलब जिनको हम गिन सकते हैं। तो प्लस वाली one two three four five six seven eight nine, ये जो one two three four five six seven dot dot infinite तक, मतलब जो पॉजिटिव नंबर होता है जिसको हम काउंट कर सकते हैं। काउंटिंग जैसे बोलते हैं ना किसी बच्चे से, आप बच्चे थे तो आपसे ऐसा बोला जा रहा था कि बताओ आपको टेबल कहाँ तक याद है, आपको ये भी पूछा जा रहा था कि क्या आपको काउंटिंग नंबर याद है? तो काउंटिंग नंबर आप बोलते थे यस, तो कहाँ से आप स्टार्ट करते थे? वन से स्टार्ट करते थे, उसी को तो काउंटिंग नंबर बोलते हैं। वही काउंटिंग नंबर आगे चल करके हम लोग को नेचुरल नंबर बन गया। तो नेचुरल नंबर और काउंटिंग नंबर में कोई डिफरेंट नहीं है। जिनको हम काउंटिंग नंबर बोलते हैं उन्हीं को नेचुरल नंबर भी बोल सकते हैं। तो नेचुरल नंबर का डेफिनेशन क्या हुआ कि all counting number is called natural number, और counting number one two three four five six से स्टार्ट होता है। तो नेचुरल नंबर का मतलब समझ में आप लोग को आ गया होगा, ठीक है। अब आइए उसके बाद whole number, whole number, whole number. अब होल नंबर क्या होता है? देखो होल नंबर में ऑल काउंटिंग नंबर होता है। पहले मैं लिख लेता हूं all counting number with zero, मतलब इसमें जीरो भी लग जाएगा। नेचुरल नंबर को सिर्फ ऑल काउंटिंग नंबर को नेचुरल नंबर कहते हैं, लेकिन ऑल काउंटिंग नंबर के साथ में जैसे हमारा जीरो लग जाता है उसी को हम लोग होल नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? होल नंबर बोलते हैं। याद रहेगा। अब चलिए तीसरा इसका देखो, थर्ड, थर्ड है हमारा रेशनल नंबर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसी की वजह से आपको Chapter 1 में Number System पढ़ना है, रेशनल नंबर। अब रेशनल नंबर क्या होता है? रेशनल नंबर उनको बोलते हैं जिनको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में राइट कर सकते हैं, जिनको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में राइट कर सकते हैं। Where, where Q not equal to zero. इनको मतलब समझो, कोई भी नंबर हो उसको रेशनल नंबर तभी कहेंगे जिनको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखें। वह शर्त आपको क्यू का जो नीचे वाला का जो मान होना चाहिए, वैल्यू जो होना चाहिए, वो जीरो नहीं होना चाहिए, फिर वो हमारा क्या है, रेशनल नंबर है। अभी मैं इस पर डीपली में बात करूंगा, थोड़ा धैर्य बनाए रखिए, ठीक है। चार नंबर में देखिए इरेशनल, इरेशनल नंबर। अब इरेशनल नंबर क्या है? जिनको हम लोग पी बाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकते, जिनको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकते उसको क्या बोलेंगे? इरेशनल। एग्जाम्पल के तौर पे root two, root three, root seven, ये सब क्या है? इरेशनल है। इनको हम लोग, अ, पी बाई क्यू के फॉर्म में राइट नहीं कर पाएंगे। तो मैं आप लोग को अभी थोड़ा सा आप लोग से अलग से एक्स्ट्रा टाइम ले रहा हूँ और इनके बारे में थोड़ा डीपली में ज्ञान देना चाहता हूँ, रेशनल और इरेशनल के बारे में। तो धैर्य बनाए रखिए, मैं आपको सारी बातें समझा दूंगा, ठीक है। सबसे पहले आइए रेशनल नंबर।
हमने क्या बोला और क्या कहा, इस पर थोड़ा सा केयर करिए, फिर तो सब चीज़ आएगा ही समझ में, ठीक है। देखिए मैंने बोला रेशनल नंबर, रेशनल नंबर का मतलब हुआ कि जिनको मैं पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकता हूँ। एग्जाम्पल मान लो फोर बाई थ्री है, पी बाई क्यू, क्यू का वैल्यू जीरो नहीं है, यानी ये रेशनल नंबर है। फोर बाई सेवन ये क्या है, रेशनल नंबर है, पी बाई क्यू के फॉर्म में है। और मैंने ले लिया फोर्टीन बाई जीरो। देखो आपसे मैंने बोला था कि कभी भी क्यू का जो मान होना चाहिए नीचे वाले का कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, फिर वो रेशनल नंबर नहीं हो पाएगा, ये रेशनल नंबर नहीं है। टेन बाई ट्वेंटी वन ये रेशनल नंबर है क्या? बिल्कुल है। अब आपसे मैंने बोला इरेशनल, या मैंने बोल दिया रूट टू। अब रूट में देखो, जब रूट में आएगा ना वो कभी भी रेशनल नंबर नहीं होगा, क्योंकि रूट टू का वैल्यू पॉइंट में होता है। लेकिन यदि मैं इसी को बोल देता रूट फोर, तो रूट फोर का रूट क्या होता है, टू होता है ना, इसका वैल्यू हम फाइंड कर पाए तो टू आ गया। तो टू क्या रेशनल है? बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि देखो टू तो है, जब कोई भी नंबर हो उसमें किसी भी नंबर में, मतलब कोई भी, मतलब वर्ल्ड का कोई भी नंबर हो, यदि आप उसमें वन से डिवाइड करोगे तो क्या होगा, टू। यानी टू में मैंने वन से डिवाइड किया, कोई फर्क नहीं पड़ा, यानी इसको मैं पी बाई क्यू के फॉर्म में राइट कर सकता हूँ। तो फिर ये क्या बोलेंगे, इसको रूट फोर को मैं रेशनल नंबर बोल सकता हूँ। लेकिन यदि मैं इसी को रूट फाइव कर देता, रूट फाइव का स्क्वायर रूट नहीं होता, नहीं होता ना, तो रूट नहीं होता, तो मैं इसको क्या बोलूँगा, ये हमारा रेशनल नहीं है, बल्कि ये इरेशनल हो गया। तो इरेशनल उसी को बोलते हैं जिनको हम लोग पी बाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिख पाते, उसको इरेशनल। समझ गए? समझ में आया बात ना? हाँ, आपसे क्वेश्चन किस तरह का किए जाएंगे, आपसे क्वेश्चन किए जाएंगे कि बताओ क्या आ, एक रेशनल नंबर, एक रेशनल नंबर इरेशनल होंगे? अब रेशनल नंबर कभी रेशनल होगा? नहीं होगा। कोई पूछेगा कि बताओ इरेशनल क्या रेशनल नंबर होगा? नहीं होगा। कोई आपसे पूछेगा कि नेच-, एक नेचुरल नंबर रेशनल नंबर होगा? बिल्कुल होगा। कोई पूछेगा आपसे कि एक होल नंबर एक रेशनल नंबर होगा? तो बिल्कुल होगा। कोई आपसे पूछे एक रेशनल नंबर, एक रेशनल नंबर क्या इंटीजर होगा? नहीं होगा भाई। ठीक है, तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन किए जाएंगे। आइए मैं अब क्वेश्चन को भी करके दिखाता हूँ, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन में कोई ज़्यादा खास बातें नहीं है, बस आप ध्यान से देखिएगा। Exercise 1.1 का एग्जाम्पल को मैं सॉल्व करके इस वीडियो में दिखा देता हूँ, आप लोग ध्यान से बस देखते रहिए, ठीक है। क्या बोला है, are the following statement true और false, give reason for your answer. देखो आपको यहाँ पर तीन क्वेश्चन गिवन है और इन तीनों क्वेश्चन में आपको बस ट्रू और फॉल्स बताना है। यदि ट्रू है तो रीजन भी देना है, यदि फॉल्स है तो रीजन देना है। दोनों कंडीशन में आपको रीजन देना ही देना है। तो आइए मैं यहाँ पर क्वेश्चन लिख करके रखा हूँ और ध्यान से आप लोग पढ़िए और समझिए, ठीक है।
फर्स्ट क्वेश्चन है कि every whole number is a natural number. देखो फर्स्ट ही क्वेश्चन आ गया। अब बोला है कि यहाँ पर मैंने क्या पढ़ाया आप लोग को, होल नंबर। अब बताओ यह होल नंबर कहाँ से स्टार्ट होता है? जीरो एक दो तीन चार से, और नेचुरल नंबर एक दो तीन से। तो ये पूरा होल नंबर इसमें मिलेगा? नहीं मिलेगा। सब तो मिलेगा लेकिन जीरो इसमें नहीं है। तो हमारा एक every whole number, every, every whole number एक नेचुरल नंबर नहीं हो सकता। तो मैं क्या बोल दूँ इसको? फॉल्स। इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? फॉल्स होगा। याद रहेगा। अब आपसे बोला है कि बताओ इसका रीजन, रीजन क्या है? तो रीजन में देंगे because, because, uh, zero is a, zero is a whole number, zero is a whole number, zero whole number तो है but not a natural number, but not a natural number. ठीक है। Next, every integer is a rational number. अब देखो एवरी इंटीजर, इंटीजर देखो इंटीजर हमारा नेगेटिव भी होता है, जीरो भी होता है, ये भी होता है। तो अब आपसे पूछा गया है कि बताओ कि हमारा एवरी इंटीजर जो इंटीजर है वो हमारा एक रेशनल नंबर हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा। देखो रेशनल नंबर माइनस में भी रहे ना तो भी हमारा क्या एक रेशनल नंबर है, और माइनस में हमारा क्या होता है? इंटीजर होता है। यानी प्रत्येक इंटीजर यानी एवरी इंटीजर एक रेशनल नंबर हो जाएंगे, इसमें कोई शक नहीं है। क्या बोलेंगे? True. Every integer is rational number. True because, क्यों सही है इसका भी देना है, because, uh, every integer, every integer p can be express, express in the, in the form p by 1 and so it's, so it is a rational number, rational number. Okay, समझ में आई? मान लो ये बोला है कि एवरी इंटीजर, मान लो मैंने ये ले लिया माइनस टू को, तो माइनस टू को मैंने लिया तो इसमें वन से मैं डिवाइड कर दूंगा, फिर ये पी बाई क्यू के फॉर्म हो गया तो रेशनल नंबर बन गया। ठीक है, तो वही मैंने बात यहाँ पर एक्सप्रेस कर दी। अब ये देखो every rational number is an integer. अब देखो अब जो रेशनल नंबर है, rational number P by Q के फॉर्म होता है सेवन बाई टू। अब ये सेवन बाई टू हमारा कभी इंटीजर में देखने को मिलता है क्या? नहीं मिलता। तो एवरी इंटीजर एक रेशनल नंबर हो सकते हैं, लेकिन रेशनल नंबर एक इंटीजर नहीं हो पाएगा। तो फिर मैं इसको बोलूँगा फॉल्स, ये बिल्कुल गलत बात बोली है, फॉल्स बोलेंगे। और यहाँ एग्जाम रीजन देंगे कि बिकॉज, बिकॉज एक एग्जाम्पल लेते हैं, three by seven is not integer, not integer. कोई भी मैं रेशनल नंबर लेता हूँ वो हमारा एक इंटीजर नहीं हो सकता। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन टू देखो, एग्जाम्पल नंबर टू है, find five rational number between one and two. One and two के बीच में फाइव रेशनल नंबर फाइंड करना है। तो मैं आपको बता दूं बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान इस क्वेश्चन को करना, ठीक है। सबसे पहले देखो हियर, यहाँ पर जो नंबर गिवन है ना वन है, तो जो नंबर गिवन रहता है पहले लिख लो। इसमें मल्टीपल करना है किससे भाई, फाइव रेशनल नंबर फाइंड करना है ना, तो एक बढ़ा दो, फाइव में वन ऐड कर दो, सिक्स हो गया, सिक्स ऊपर मल्टीपल और सिक्स से डिवाइड भी कर दो। मैंने क्या बोला, जो नंबर गिवन है उन नंबर को लिख लो, जितना फाइंड करना है ना उनसे एक ऐड कर लो। फाइव है तो सिक्स, सिक्स से ऊपर मल्टीपल और सिक्स से नीचे डिवाइड, तो सिक्स वन और सिक्स से करेंगे तो सिक्स बाई सिक्स हो गया। अब टू है, टू में करेंगे सिक्स से नीचे भी और ऊपर भी, सिक्स टू जा ट्वेल्व, अब बाई सिक्स हो गया। ये सिक्स बाई सिक्स है, ये ट्वेल्व बाई सिक्स है। अब इनके बीच में देखो तो हमारा मिल जाएंगे क्या, बिल्कुल मिलेगा। लिखो hence six rational number, six rational number is, six rational number is, six के बाद क्या होगा सेवन बाई सिक्स, उसके बाद एट बाई सिक्स, उसके बाद नाइन बाई सिक्स, उसके बाद टेन बाई सिक्स और उसके बाद इलेवन बाई सिक्स। ये देखो हमारा six five rational number find हो गए। कितना आसान है, आप खुद सोच सकते हो, ठीक है। और इसी के साथ हमारा जो एक्सरसाइज वन पॉइंट वन का एग्जाम्पल था वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में एक्सरसाइज वन पॉइंट वन को सॉल्व करेंगे, बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान। तो वन पॉइंट वन देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है या प्ले लिस्ट में जाइए, आप लोग वहाँ से इस वीडियो को देख पाएंगे। मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.